हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself TARACHAND, team math CLC Sikar. So आज हम लोग अपने यूनिट एट के अंदर बात करेंगे DEFINITE INTEGRATION और INDEFINITE INTEGRATION के बारे में। क्लियर है? तो इसके अंदर क्या-क्या पार्ट डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। आ, हमारे जो भी, आ, 2016 से लेके 2020 तक जितने भी DEFINITE INTEGRATION से क्वेश्चंस आए हुए हैं, जनरली इसमें DEFINITE INTEGRATION के क्वेश्चंस है, कुछ INDEFINITE के भी होंगे शायद एक दो, बाकी ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके, क्योंकि डेफिनेट से ही मेनली एडवांस में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आप सबको पता होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और पहला ही क्वेश्चन देखिए, हमारा बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2016 के अंदर JEE Advanced के अंदर। ठीक है बच्चों, थोड़ा बड़ा भी है बट देखिए अब हम लोगों को अगर कॉन्सेप्ट समझना हो तो हम इसको किस तरीके से कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए बच्चों, यहाँ पर सबसे पहले एक लिमिट दे रखी है आपको, limit n tending to infinity, और मेन जो काम है आपका यहाँ पर इस लिमिट को सॉल्व करना ही है। तो इस लिमिट को अगर हम अच्छी तरीके से सॉल्व कर लेते हैं तो अपना काम आसानी से हो जाएगा। लेकिन देखो बच्चों, इस लिमिट के अंदर बहुत सारी टर्म्स होती है और बहुत सारी टर्म्स जब भी होती है तो सीरीज बनती है, और जब सीरीज बनती है तो क्या लगता है, DEFINITE INTEGRATION लगता है, लेबनीज रूल लगता है, ऐसा कुछ होता है। तो चलिए बात करते हैं कि इस लिमिट के बारे में कि ये क्या होगा। तो देखो बच्चों, सबसे पहले अगर मैं इस एक्सप्रेशन के अंदर एलसीएम ले लूं यहाँ पर, ठीक है, इसमें एलसीएम ले लूं और ये जितने भी एन है यहाँ पर, ठीक है ना, ये एन, ये एन, ये एन, इन सबको मैं कॉमन निकाल लूं तो क्या आएगा। देखो मेरे पास में टोटल इसके डिवाइड में वन है, सो वन टू इस ऐसे मेरे पास में एन फैक्टर्स है, तो यहाँ से देखो बच्चों n to the power n बाहर आ जाएगा, एक n to the power n पहले से बाहर प्रेजेंट है, ठीक है। और जैसे ही एलसीएम लेंगे बच्चों तो यहाँ पर बन जाएगा ये आपके पास में x upon N. फिर बच्चों अगले फैक्टर की तरफ चले, x upon n plus one, ठीक है ना, ये पूरा फैक्टर बनेगा आपका, ठीक है। अगले फैक्टर की बात करें बच्चों तो two x divide by n plus one. अगले फैक्टर की तरफ चले तो बच्चों three x divide by n plus one, ठीक है। और इस तरीके से आपके पास में, ठीक है ना, डैश डैश करके लास्ट के अंदर आ जाएगा n x divide by n, n x divide by n plus one. तो ये मैंने क्या किया, मैंने इसमें एलसीएम ले लिया। लेकिन देखो बच्चों, जब एलसीएम लोगे तो one two three four five up to n तक आपके पास में एन नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन नीचे भी रहेगा, तो उसको बच्चों नीचे लिख देते हैं एन फैक्टोरियल। एक देखो बच्चों यहाँ पर एन फैक्टोरियल पहले से प्रेजेंट है नीचे, उसको एज it is लिख दीजिए। अब बात करते हैं बच्चों इसकी, तो देखो बच्चों इसके अंदर भी मैं क्या करूंगा, जैसे ऊपर से एन कॉमन लिया था, यहाँ सबसे एन स्क्वायर कॉमन आएगा बच्चों, तो जैसे वहां से एक एक एन कॉमन आकर के n to the power n आया था, यहाँ से आपको दो दो एन कॉमन लोगे तो दो बार आ जाएगा बच्चों n to the power n common, n to the power n common. फिर वही चीज देखो बच्चों, वही टर्म्स यहाँ पर बनने वाली है, x square upon n square, पहला फैक्टर बनेगा आपका x square by n square, ठीक है ना, एन स्क्वायर नीचे आ जाएगा बिल्कुल प्लस वन। अगली टर्म के अंदर चले बच्चों तो उधर आपके पास में फोर चला जाएगा, तो ये बन जाएगा four x square by n square plus one, और ऐसे चलता रहेगा। यहाँ पर आ जाएगा बच्चों आपका n square x square divide by n square plus one. थोड़ा सा अभी यहाँ पर आपको दिखने में प्रॉब्लम होगी, अभी मैं अगली स्लाइड पे चला जाऊंगा। जैसे एक बार इसको कंप्लीट लिख ले अपन क्वेश्चन को, डिवाइड बाई नीचे देखो बच्चों इस बार आएगा वन स्क्वायर, इसके नीचे कितना है one square, two square, three square up to n square. तो one into two into three into सब डबल बार आएंगे बच्चों, तो ये दो बार बनेगा बच्चों n factorial into n factorial. इसके ऊपर बच्चों एक पावर भी है आपके पास में, that is x upon n, और इस पर बच्चों आपको लिमिट लगानी है, limit n tending to infinity. अब बच्चों एक बार हम अगली स्लाइड पे चले जाएं ताकि अपना बोर्ड पर अपने को सारी चीजें अच्छे से दिखाई दे जाए, उसके बाद करेंगे बच्चों आगे बात। तो चलिए बात करते हैं। अच्छा बच्चों अगली स्लाइड खाली नहीं है तो एक काम करते हैं फिर यहीं पे देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखो क्या होगा बच्चों, ये एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कट जाएगा, इस एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कट जाएगा, एन की पावर एन कट जाएगा, एन की पावर एन कट जाएगा, ये सब कट जाएंगे बच्चों। अब देखो बच्चों जो भी टर्म है ना इसके अंदर अगर मैं लॉग लूं तो मेरे पास में कितना आएगा, इसको मैं मान लूं लिमिट को एल, सो लॉग एल बराबर, ध्यान से देखिएगा बच्चों, ये x upon N जो था ना ये आपके पास में यहाँ पर बाहर आ जाएगा x upon N, ठीक है। और इसी के साथ में देखो पहली टर्म आएगी आपके पास के अंदर log x upon n plus one, क्या बनेगी log x upon n plus one. ऐसे ही बच्चों log a into log b into log c, तो log की प्रॉपर्टी लग जाती है, आप सबको पता होगा। अगली टर्म बनेगी बच्चों log two x upon n plus one, और ऐसे चलता रहेगा। लास्ट टर्म बन जाएगी बच्चों log n x divide by n plus one, ठीक है। ये तो बन गया बच्चों आपके पास न्यूमरेटर। फिर देखो log a by log b, तो ये सारी की सारी नीचे वाली टर्म बच्चों माइनस में आ जाएगी, सो माइनस ये आ जाएगा बच्चों log कितना आ जाएगा, पहली टर्म आ जाएगी बच्चों x square by n square plus one, plus अगली टर्म आ जाएगी बच्चों log, इसमें आ जाएगा देखो बच्चों four x square upon n square plus one, और इस तरीके से आपके पास में लास्ट तक चलता रहेगा। तो ये आ गया बच्चों लॉग के अंदर x by N बाहर भी आ गया। और अब आपको देखो एक सीरीज भी दिखाई दे रही होगी, तो ये सीरीज जैसे ही आपको दिखाई देगी आपको समझ में आएगा कि ये तो लॉग एल बराबर क्या होगा बच्चों, x upon N को लास्ट में ले जाएं, पहले इसको सिग्मा में कन्वर्ट कर दें। सिग्मा देखो r equal to one से लेकर के n तक, ठीक है, r use कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो ये कितना बनेगा देखो बच्चों, r x R x divide by n और साथ में आ जाएगा बच्चों प्लस वन, फिर माइनस नीचे, अच्छा इसके अंदर लॉग भी है बच्चों, है ना, माइनस लॉग नीचे देखो बच्चों यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू स्क्वायर है, अगली टर्म में थ्री स्क्वायर होगा, तो ये बनेगा बच्चों r square x square upon n square plus one, ठीक है, r square x square upon n square plus one, और साथ में बच्चों इसको ब्रैकेट को बंद कर दीजिए और x upon N था उसको लास्ट में लिख दीजिए x by N. तो ये बच्चों आपका क्या बन जाएगा क्वेश्चन। अब बच्चों बात करें तो देखो जब सिग्मा में क्वेश्चन आ जाता है तो हम इसको क्या कर लेते हैं, हम उसको DEFINITE INTEGRATION में कन्वर्ट कर देते हैं। तो देखो वहां से कितना आएगा, लॉग एल बराबर, वैसे एफ एक्स है, एफ एक्स को लास्ट में हम एल को एफ एक्स पुट कर देंगे। देखो जो सिग्मा कन्वर्ट हो जाएगा इंटीग्रेशन के अंदर लॉग, देखो बच्चों जनरली हम आर बाई एन को एक्स लेते हैं, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में पहले से एक्स प्रेजेंट है, तो एक काम कर लेते हैं बच्चों, इसको क्या कर ले, इसको टी मान ले या वाई मान ले इसको, तो ये हो जाएगा, देखो इसको वाई मान लेते हैं तो ये बन जाएगा एक्स वाई प्लस वन और माइनस लॉग ये बन जाएगा बच्चों आपका x square y square plus one. और बात करें बच्चों इसकी लिमिट की, तो देखो r by n when r tending to one, ठीक है ना, limit n tending to infinity ये हो जाएगा जीरो, और when r by n when limit n r tending to n, n upon n कितना हो जाएगा बच्चों वन। तो ये होगी आपकी लिमिट जीरो से वन। तो फाइनली देखिए आपको एक फंक्शन मिला that is f of x बराबर कितना आ रहा है, देखो एफ ऑफ एक्स बराबर यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, इसके अंदर बच्चों ये आ गया आपका जीरो से वन और यहाँ पर आ जाएगा आपके पास में लॉग, ये बन जाएगा आपके पास में कितना x y plus one divide by x y plus one divide by x square y square plus one, ठीक है। साथ में बच्चों उधर आपके पास में क्या था एक्स और वन अपॉन एन कितना बन जाएगा आपका डी एक्स, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपका एक्स और वाई पुट किया था इसलिए उसको क्या लेंगे डी वाई लेंगे, क्या लेंगे एक्स नहीं लेंगे क्योंकि हमने आर अपॉन एन को वाई लिया है तो उसको डी वाई लेंगे। तो ये आपका फंक्शन बन गया और लिमिट है आपकी जीरो से वन। अब देखो बच्चों हम अपने क्वेश्चन का एनालिसिस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तो ये था आपके पास में कि लिमिट से क्वेश्चन को इंटीग्रेशन में कैसे लेके आना है, तो हम इस तरीके से लेके आएंगे। चलिए अब बात करते हैं हम लोग, एक बार इसको मिटा देते हैं, ठीक है, इसके बाद में इसके बारे में बात करते हैं डिटेल में, क्योंकि यहाँ पर थोड़े सी इस स्लाइड के अंदर जगह कम है क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी बड़ा था, आगे तो इतनी दिक्कत नहीं आएगी बट इस वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा अपने को टाइम लगेगा। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, टाइम की कमी नहीं है, टाइम बहुत है हमारे पास, एग्जाम में नहीं होता है लेकिन बच्चों। चलिए बात करते हैं, देखिए देखो बच्चों ये जो इंटीग्रेशन था इसके अंदर अगर मैं एक्स वाई को टी मान लूं, एक्स वाई को टी मान लूं, तो एक्स इंटू डी वाई कितना हो जाएगा बच्चों मेरा d t. When y tending to zero, t tending to zero, और when y tending to one, t tending to x, और ये बन जाएगा बच्चों मेरा log t plus one divide by t square plus one, और साथ में बच्चों ये बन जाएगा डी टी, और लिमिट आ गई जीरो से x, और इधर भी आ गया मेरे पास एफ एक्स। ठीक है, तो ये देखिए बच्चों आपका लेमनीज वाला क्वेश्चन बन गया। अब आप यहां से अपना एनालिसिस कर सकते हो बड़ा ही आसानी से। सबसे पहले तो अच्छा ये लॉग एफ एक्स है ना, क्या है लॉग एफ एक्स। अगर इसके अंदर आप लेमनीज लगाएंगे दोनों साइड पे तो आपको मिलेगा बच्चों f dash x divide by f x. Log का differentiation one upon f x और एफ एक्स का डिफरेंशिएशन एफ डैश एक्स बराबर ये बन जाएगा बच्चों log x plus one divide by x square plus one. देखिए बच्चों बात करते हैं, सबसे पहले अगर हम एफ एक्स के बारे में बात करें बच्चों, ठीक है, एफ एक्स कैसा होगा मेरा, ठीक है, तो एफ एक्स हमेशा ग्रेटर देन जीरो होगा। क्यों? क्योंकि देखो ये टर्म मेरे पास में कहां पर है बच्चों, ये टर्म है मेरे पास लॉग के अंदर, और आप सबको पता होगा, पता होगा कि लॉग के अंदर की क्वांटिटीज हमेशा पॉजिटिव होती है। अगर ये नेगेटिव होगा तो उनके लिए तो आपके पास में ये एक्सप्रेशन भी नहीं होगा। तो ये एफ एक्स आपका हमेशा कैसा होगा बच्चों, ग्रेटर देन जीरो होगा। तो f x greater than zero है तो देखो ये जो पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन है इस ये मोनोटोनिसिटी से रिलेटेड है, इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग। ठीक है, अगर मैं जीरो से वन के, क्योंकि ये पॉइंट से मेरे पास ये भी जीरो से वन के बीच में है, तो जीरो से वन के बीच में अगर मैं एनालिसिस कर लेता हूं कि मेरा फंक्शन इंक्रीजिंग होगा या डिक्रीजिंग, तो देखिए मेरे को ये पता चल गया कि एफ एक्स तो हमेशा पॉजिटिव होगा, तो ये क्वांटिटी कैसी होगी बच्चों, तो देखो बच्चों अगर x आपका जीरो से वन के बीच में होगा, ठीक है, तो आप सबको पता होगा कि एक्स स्क्वायर और x में से कौन बड़ा होगा, x बड़ा होगा, जिसकी पावर ज्यादा होगी वो क्वांटिटी कम होगी, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर से वन प्लस एक्स ग्रेटर होगा, और रेसिप्रोकल करोगे तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन, हाँ वन प्लस एक्स स्क्वायर की वैल्यू रेसिप्रोकल करने की जरूरत नहीं है, वन प्लस एक्स से बच्चों कैसा है, कम है, ठीक है, x plus one divide by x square plus one, ठीक है, तो ये वाली जो क्वांटिटी आपके पास में एक्स स्क्वायर एक्स से क्या होगा बच्चों, जिसकी पावर ज्यादा होगी वो क्वांटिटी कम होगी, बिल्कुल एक्स स्क्वायर एक्स से कम होगा तो one plus x square one plus x से कम होगा, ये क्वांटिटी छोटी होगी और ये क्वांटिटी बड़ी होगी बच्चों, और अगर ऐसा है तो ये क्वांटिटी कैसे आने वाली है बच्चों, ये पॉजिटिव आने वाली है, और ये पॉजिटिव है ये क्वांटिटी वन से बड़ी है, ये क्वांटिटी पॉजिटिव नहीं, पॉजिटिव तो होगी चाहे जैसा भी रहेगा, ठीक है। ये क्वांटिटी आपकी वन से बड़ी है और लॉग में अगर वन से बड़ा नंबर है तो ये कैसा होगा, पॉजिटिव। तो इस केस में आपका एफ डैश एक्स कैसा होगा बच्चों, ग्रेटर देन जीरो, और f dash x greater than zero है तो आपका फंक्शन होगा बच्चों इंक्रीजिंग, और फंक्शन इंक्रीजिंग होगा तो जीरो से वन में f of two by three की value f of one by three से ज्यादा होगी। ऐसे बच्चों f of one by two f of one से ज्यादा नहीं होगा तो पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। सिमिलरली बच्चों अगर आप चेक करोगे वन से बड़े नंबर्स के लिए तो आपका फंक्शन डिक्रीजिंग आएगा क्योंकि ये उल्टा हो जाएगा, ये क्वांटिटी वन से छोटी हो जाएगी, और यहाँ पर बच्चों ये बी नहीं ये टू है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको अगर ब्रैकेट्स के अंदर एफ के अंदर ए बी सी दिखाई दे जाए तो ए का मतलब बच्चों वन है, बी का मतलब दो, सी का मतलब तीन और डी का मतलब चार, ठीक है ना। वो थोड़े से करेक्शन है इसके अंदर, ठीक है, तो उनको आप इस तरीके से देख सकते हैं। तो इसके अंदर फंक्शन आपका डिक्रीजिंग आएगा तो एफ डैश ऑफ टू की वैल्यू बच्चों कैसी हो जाएगी, लेस देन जीरो। इसका भी बच्चों आप यहाँ से एनालिसिस कर सकते हो। देखो f dash of three upon three, इसके अंदर देखो थ्री पुट करोगे तो ये क्या बनेगा बच्चों, थोड़ा सा इधर देखो log three divide three plus one, log four divide by nine plus one ten, तो ये बन जाएगा बच्चों लॉग दो बटे पाँच, ठीक है। एक क्वांटिटी तो क्या है आपकी लॉग टू अपॉन फाइव। ऐसे ही बच्चों जब आप इसके अंदर टू पुट करोगे तो two plus one three, three upon five, दूसरी क्वांटिटी है लॉग थ्री अपॉन फाइव, ये टू पुट करने पर है और ये थ्री पुट करने पर, ये तो थ्री से और ये टू पुट करने से है, ठीक है। तो देखो कौन सी क्वांटिटी ज्यादा बच्चों, टू वाली क्वांटिटी ज्यादा है, लॉग तीन बटे पांच ज्यादा होगा तो ये ग्रेटर होगा इसके कंपैरेटिव में, ये साइन ऐसा होना चाहिए था बट इन्होंने ऐसा दे दिया तो ये ऑप्शन भी बच्चों आपका कैसा हो गया, गलत हो गया, ठीक है। तो एक बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन था आपका लेमनीज प्लस DEFINITE INTEGRATION का, ठीक है। इसके अंदर आपकी मोनोटोनिसिटी, लिमिट, DEFINITE INTEGRATION, ठीक है, ऑलमोस्ट सारी चीजें जो कैलकुलेशन में आप, अपन पढ़ते हैं वो सारी चीजें आपकी यहाँ पर अच्छे से यूज हो रही है। क्लियर है? चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, question number two. Question number two के अंदर देखिए बच्चों आपको एक इंटीग्रेशन दिया है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू, ठीक है ना, माइनस पाई बाई टू से plus pi by two x square cos x divide by one plus e x into d x, ठीक है। और आपको बच्चों क्या करना है, इसको इंटीग्रेट करना है। तो सबसे पहले देखिए बच्चों इसमें फोर्थ प्रॉपर्टी लगाते हैं अपन। फोर्थ प्रॉपर्टी कौन सी होती है, a plus b minus x वाली, ठीक है ना, इसको किंग्स रूल भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो आई बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू। यहाँ पर बच्चों पुट करोगे a plus b minus x, तो देखो माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू तो कट जाएगा, तो x माइनस एक्स आएगा तो इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर इस पे फर्क पड़ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा e की पावर माइनस एक्स। यह है बच्चों आपकी इक्वेशन नंबर वन और ये है आपकी इक्वेशन नंबर टू। इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर दीजिए तो दोनों के एडिशन से मिलेगा बच्चों आपको टू आई बराबर कितना आ जाएगा, माइनस पाई बाई टू से pi by two ठीक है, और इसको सॉल्व कर लीजिए बच्चों। इसको सॉल्व करोगे तो x square cos x common आ जाएगा और यहाँ पर बचेगा बच्चों one upon one plus e x, और इसके अंदर अगर माइनस पावर को ऊपर लेके आओगे तो ये बन जाएगा ई की power x divide by e की पावर एक्स प्लस वन। तो ये तो कट जाएगा देखो इससे पूरा एलसीएम आकर के, तो आपका इंटीग्रेशन बन गया टू आई बराबर, ये एक इवन फंक्शन है तो इसको टू टाइम कर दीजिए, टू टाइम जीरो से pi by two x square into cos x. इसको भी देखो बच्चों आप बहुत ही आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं। कैसे इंटीग्रेट करेंगे, टू से टू तो कट जाएगा और इसके अंदर यूज कर लें बच्चों आप कौन सा फॉर्मूला, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, ठीक है ना। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स से आपका एक्स स्क्वायर खत्म हो जाएगा और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो आई बराबर, इसको करने का भी देखो एक बहुत ही शानदार सा तरीका होता है बच्चों। ये पहला फंक्शन, ये दूसरा फंक्शन, तो देखो पहले को एज it is, दूसरे का इंटीग्रेशन माइनस साइन एक्स। अब बच्चों इसको तब तक करते रहिए यहाँ पर ऑल्टरनेट, इसको डिफ्रेंशिएट और इसको इंटीग्रेट, ठीक है, जब तक पहले वाली टर्म जीरो ना हो जाए बच्चों। एक्स इस, इसी को, अब उसको मत देखिए, इसी को, इसका पहले वाले का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा दो एक्स, और इसका इंटीग्रेशन होगा बच्चों साइन का इंटीग्रेशन, कॉस का इंटीग्रेशन होता है बच्चों प्लस साइन एक्स, यहाँ प्लस साइन आएगा। साइन का इंटीग्रेशन होता है बच्चों माइनस कॉस एक्स, तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा। फिर माइनस के बाद आएगा बच्चों प्लस टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन बच्चों टू, और कॉस एक्स का इंटीग्रेशन साइन एक्स, लेकिन माइनस साइन है इस, तो इस बार ये रहेगा आपका माइनस साइन एक्स। अब बच्चों टू का डिफ्रेंशिएशन जीरो आ जाएगा, तो आपका इंटीग्रेशन हो चुका है। एक ही लाइन के अंदर आप अपना डेफिनेट इंटीग्रेशन कंप्लीट कर सकते हो। कौन सा, अब जब आप इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स यूज करते हैं बच्चों, इसमें पाई पाई टू पुट करते हैं, देखिए कितना आएगा। पहली टर्म आएगी pi square by four, sine pi by two one, यहाँ पर पाई पाई टू बच्चों कॉस की वजह से जीरो हो जाएगा। यहाँ पाई पाई टू पुट करेंगे तो आएगा बच्चों माइनस टू, और जब जीरो पुट करेंगे बच्चों तो सारी की सारी टर्म जीरो हो जाएगी। तो यही बच्चों आपका आंसर हो जाएगा pi square by four minus two. और ऐसा हमारा कौन सा ऑप्शन है, पहला ऑप्शन जो कि सही आंसर होगा। क्लियर है? तो एक डेफिनेट इंटीग्रेशन का क्वेश्चन, एक शानदार सी प्रॉपर्टी, फोर्थ प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंड, जैसे ही फोर्थ प्रॉपर्टी लगाओगे इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद ऑड इवन वाली प्रॉपर्टी भी लगेगी, दूसरी प्रॉपर्टी, और उसके बाद इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। ठीक है, तो तीन कॉन्सेप्ट, क्योंकि JEE Advanced के क्वेश्चन है तो आपको मल्टी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेसिस क्वेश्चन मिलने वाले हैं। चलिए बच्चों आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है देखो बच्चों, हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें क्या दिया है हमें, देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर हमें दे रखा है total number of distinct x belong to zero से वन फॉर which zero से x t square upon one plus t की power four d t equal to two x minus one.
देखिए बच्चों, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है जिसके अंदर हमें पावर के अंदर वेरिएबल दिया हुआ होता है, तो हमारी आदत होती है, क्या आदत होती है, उसको डिफ्रेंशिएट करने की। लेकिन देखिए बच्चों, आपको इस इक्वेशन के सॉल्यूशन पूछे गए हैं, इसके डिफ्रेंशिएशन के सॉल्यूशन नहीं पूछे गए हैं। देखिए जब भी आपके पास में क्यूबिक के अगर आपके पास में सॉल्यूशन पूछे जाए तो अगर आप उसको डिफ्रेंशिएट करके सॉल्यूशन निकालोगे तो वो तो बच्चों क्वाड्रेटिक के रूट से निकलेंगे, क्यूबिक के थोड़ी निकलेंगे। तो डिफ्रेंशिएशन इस इक्वेशन के ही आपसे रूट्स पूछे गए हैं, तो यहाँ पर बच्चों इसको डिफ्रेंशिएट नहीं करना है, ठीक है। और अगर डिफ्रेंशिएशन कर रहे हो, ठीक है, तो फिर उस डिफ्रेंशिएशन के कॉन्सेप्ट के करस्पॉन्डिंग उसका आंसर दे सॉल्यूशन का, ठीक है। तो फिलहाल फिर कैसे करेंगे बच्चों, तो देखो अगर मैं इस फंक्शन को देखूं, ठीक है, अगर मैं एक बार इसमें लेमनीज लगा दूं, ठीक है, तो इसका डिफ्रेंशिएशन बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, टू, ठीक है ना। इस फंक्शन का जो डिफ्रेंशिएशन होगा ये क्या होता है, इसी फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन होता है एफ ऑफ एक्स का, दोनों साइड डिफ्रेंशिएशन करोगे तो टू आएगा। बच्चों एफ डैश एक्स पॉजिटिव आ रहा है, मीन्स आपका फंक्शन कैसा होगा बच्चों, इंक्रीजिंग फंक्शन होगा, हमेशा बढ़ता रहेगा, ठीक है। तो फिर देखो बात करते हैं बच्चों, क्योंकि जीरो से वन में हमें निकालना है, तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या होगी, मान लेते हैं कि एफ ऑफ एक्स के बराबर है, ठीक है ना, एफ ऑफ एक्स बराबर दिस, तो बच्चों ये इसके बराबर है, तो इस आगे वाले से निकाल लेते हैं, बेटर रहेगा। तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू आएगी बच्चों माइनस वन, और एफ ऑफ वन की वैल्यू आएगी बच्चों कितनी, two minus one that is one. F of zero बच्चों माइनस वन आ रहा है, माइनस वन, जीरो पर वैल्यू कितनी आ रही है माइनस वन, और वन पर वैल्यू आ रही है बच्चों वन, वन कॉमा वन, और बच्चों ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जब आप एक इंक्रीजिंग फंक्शन बनाएंगे तो जीरो से एक के बीच में सिर्फ इसका एक ही सॉल्यूशन आएगा और वो आपका यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो बिल्कुल एकदम आसानी से आप इसको कर सकते थे, लेकिन जिन बच्चों ने गलती की थी वो यही की थी, जिन्होंने इसका डिफ्रेंशिएट करके अगर सॉल्यूशन निकाला है तो फिर आपका आंसर जीरो आया होगा या कुछ और आया होगा, तो वो बच्चों आपका गलत आंसर होगा। सही आंसर कितना होगा, वन होगा। क्लियर है? फिर चलते हैं बच्चों आगे की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखो बच्चों आपको दे रखा है कि एक फंक्शन है आर से आर में डिफरेंशिएबल फंक्शन है, और आपको यहाँ पर कुछ वैल्यूज दी गई है f of zero, f of pi by two, f dash of zero, बहुत सारी वैल्यूज दे रखी है इसी। साथ में बच्चों आपको एक जी एक्स फंक्शन दे रखा है जिसके अंदर लिमिट दे रखी है आपको एक्स से pi by two, f dash t cosec t minus cot t cosec t f t d t, x का इंटरवल बच्चों ये दिया गया है। और फाइनली आपसे पूछा है कि limit x tending to zero g x कितना होगा। तो देखो बच्चों हमें जी एक्स चाहिए यहाँ पर, ठीक है। और इस फंक्शन को अगर हम ध्यान से देखें तो देखिए आप सबको दिखाई दे रहा होगा बच्चों, this will be the differentiation of f of t into cosec t. हमें कैसे पता चलेगा कि ये इसका डिफरेंशिएशन है? तो क्योंकि देखो बच्चों दो दो टर्म आ रही है तो एक बार करके तो देखिए, एफ टी का डिफरेंशिएशन एफ डैश टी और कॉसेक टी का डिफरेंशिएशन माइनस का cosec t cot t into f t. तो ये है बच्चों इसका differentiation d by d x of this. और बच्चों इसको करना है इंटीग्रेट। तो जब आपको इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन दोनों करना हो बच्चों तो कुछ नहीं करना होता है। क्या करना होता है? सीधा फंक्शन को लिख करके उसके अंदर लिमिट पुट करनी होती है। F of t cosec t को नीचे ले आइए बच्चों, तो ये बन जाएगा साइन टी। इसके अंदर लिमिट पुट कर दीजिए कहां से कहां तक, एक्स से लेकर के पाई पाई टू तक। तो ये बच्चों आपको आपका फंक्शन मिल जाएगा जी एक्स और उसकी वैल्यू आ जाएगी देखो कितनी, जी एक्स बराबर, जब पाई पाई टू पुट करोगे तो बच्चों f of pi by two की वैल्यू है three divide by sine pi by two होता है बच्चों वन माइनस, जब बच्चों इसमें x put करोगे तो ये बनेगा एफ ऑफ एक्स और डिवाइड बाई नीचे आ जाएगा बच्चों साइन एक्स। अब बच्चों आपको इसकी लिमिट निकालनी है तो इसकी लिमिट आप बड़े ही आसानी से निकाल सकते हो, limit x tending to zero. देखो बच्चों ये तो एक कांस्टेंट टर्म है, इसकी लिमिट तो तीन ही होगी, लेकिन माइनस इसके अंदर जब जीरो पुट करोगे तो f of zero upon sine zero, sine zero तो जीरो होता है, बट बच्चों एफ ऑफ जीरो की वैल्यू भी जीरो दे रखी है आपको, that means ये जीरो बाई जीरो फॉर्म है। और अगर जीरो बाई जीरो फॉर्म है तो हम क्या करेंगे इसके अंदर, यहाँ पर इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये बन जाएगा एफ डैश एक्स, और अब जीरो पुट करेंगे तो f dash zero divide by cos x that is cos zero, और इनकी वैल्यू कितनी दे रखी है बच्चों, three minus f dash zero one divide by one, so one three minus one कितना आ जाएगा टू, और यही बच्चों आपका सही आंसर है इसका टू। ठीक है, इंटीजर टाइप क्वेश्चन था, correct answer will be two. तो एक बहुत ही शानदार बढ़िया सा क्वेश्चन, बहुत ज्यादा कुछ इसमें करना नहीं था, इसको आपको देखना था तो आपको दिखाई दे देगा ये डिफरेंशिएशन है, इसमें लिमिट पुट की, लिमिट पुट करते एक फंक्शन मिलेगा, ये तो कांस्टेंट फंक्शन है, इसकी लिमिट तो थ्री ही होगी, और ये जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है, तो इसमें एल एच रूल का यूज कर लीजिए तो आपका आंसर आसानी से आ जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों देखो हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए हमें क्या दिया गया है बच्चों। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको देखो पांच फंक्शंस, पांच नहीं चार फंक्शंस दिए गए हैं, ठीक है ना। एफ ऑफ एक्स जीरो से पाई पाई टू, इधर आपको ई की पावर एक्स, इधर एक्स और इधर एक्स की पावर नाइन, और आपको बताना है बच्चों इसमें क्या कि एफ अगर आर से जीरो से वन, एफ की डोमेन क्या दे रखी है बच्चों, कॉड are और कोडोमेन दे रखी है जीरो से वन।
भी एक कंटिन्यूअस फंक्शन, एक कंटिन्यूअस फंक्शन है, लगातार फंक्शन है। तो देखो बच्चों इसकी जो रेंज आने वाली है ना वो कहाँ से कहाँ आने वाली है, जीरो से एक आने वाली है, ठीक है ना, क्योंकि कोडोमेन के बाहर नहीं जा सकती और यही इस क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों। Then which of the following functions has have the value zero at some point in the interval zero से वन। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा फंक्शन है जो जीरो से वन के अंदर कहीं ना कहीं पर जीरो होने वाला है। तो देखो बच्चों कैसे करेंगे, एक छोटा सा पॉइंट अगर आप लोगों को पता होगा तो इसको आप बड़े ही आसानी से कर सकते हैं बच्चों। देखो एफ ऑफ एक्स की आपकी कोडोमेन है जीरो से वन, क्या है, जीरो से वन, ठीक है। तो इसका जो ग्राफ होगा वो पूरा का पूरा एक्स एक्सिस के ऊपर होगा क्योंकि इसकी कोडोमेन जीरो से वन है। एफ ऑफ टी इसकी कोडोमेन अगेन आपके पास में जीरो से वन और साइन टी जीरो से वन में पॉजिटिव होता है, तो ये ग्राफ भी आपका ऊपर होगा। और जब आप उसको जीरो से पाई पाई टू में इंक्रीज इंटीग्रेट करोगे तो यहाँ पर दो पॉजिटिव क्वांटिटीज का ही सम होगा, ठीक है ना, दो एरियाज का क्या होगा, एडिशन होगा, और दो पॉजिटिव एरिया का एडिशन बच्चों कभी भी जीरो नहीं हो सकता। तो पहला ऑप्शन बच्चों आपका गलत हो गया, ठीक है ना, ये कभी जीरो नहीं हो सकता जीरो से वन के बीच। ऐसे ही बच्चों इसका एनालिसिस करेंगे तो इसका एनालिसिस भी आप बहुत आसानी से कर सकते हो। अगर देखो x zero से वन में है बच्चों तो इसका जो ग्राफ होगा आपका e की पावर x का, वो ग्राफ बच्चों कुछ ऐसा होगा। ऐसा होने का मतलब क्या हुआ कि इसका जो एरिया होगा बच्चों, ठीक है, वो इस रेक्टेंगल से ज्यादा होगा। कौन से रेक्टेंगल से? इस रेक्टेंगल से। ये किसका है, e की पावर x, इसको तो आप इंटीग्रेट भी कर सकते हो, ठीक है ना, जीरो से वन में, ठीक है। वैसे इंटीग्रेशन तो करना ही नहीं है आपको, इसमें तो e की पावर x की रेंज ही देखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर तो एरिया से भी मतलब नहीं, तो इसका जो आउटपुट आएगा बच्चों e की पावर x का, वो वन से लेकर के e के बीच में आ सकता है। कहां से कहां तक? वन से e के बीच, क्योंकि x zero नहीं है तो वन से ज्यादा ही होगा और e से कम होगा। यहां पर एनालिसिस करेंगे बच्चों एफ टी साइन टी, तो वही बात आएगी। देखो बच्चों जो इधर आई थी, इसमें जीरो से x करना है, बट x की लिमिट भी बच्चों जीरो से वन है, ठीक है। तो ये भी आपका कहां से कहां जा सकता है, ये बच्चों मैक्सिमम एरिया आपका जीरो से वन के बीच में वेरी कर सकता है, ठीक है ना। जीरो आ सकता है क्योंकि जब आपके पास में साइन, वैसे तो लोअर लिमिट साइन टी का भी जीरो होगा नहीं, क्योंकि आपकी जो लिमिट x की वैल्यू जीरो से वन के बीच में है, जीरो की तरफ अप्रोच ही करेगा। बट मान लेते हैं अगर जीरो और वन दोनों भी आ जाए तो देखो बच्चों ये क्वांटिटी वन से बड़ी है और इसमें सबसे बड़ा नंबर बच्चों वन है, तो वन से बड़े नंबर में से अगर आप वन को भी सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो भी कभी जीरो नहीं आएगा, तो ये भी आपका कभी जीरो नहीं हो सकता।
ऐसे ही बच्चों इसका एनालिसिस करो तो ये हो सकता है, क्योंकि देखो बच्चों इसकी रेंज आएगी जीरो से वन, और ये भी क्योंकि F T cos T x का जो भी इंटरवल है इसकी रेंज भी आएगी बच्चों, मतलब जीरो से वन के बीच में आने की पॉसिबिलिटी है। तो जैसे ये वन की तरफ चला जाए, ठीक है, वन बाई टू हो जाए, ये भी वन बाई टू हो जाए, ऐसी पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो ये बच्चों आपका जीरो हो सकता है। ऐसा आप चेक कर लीजिए बच्चों, ये भी आपका जीरो हो सकता है, क्योंकि ये भी जीरो से वन और ये भी जीरो से वन। बट इन दोनों के अंदर तो क्या है, इसमें तो दो पॉजिटिव क्वांटिटीज का सम हो रहा है और इसमें एक क्वांटिटी हमेशा वन से बड़ी है और दूसरी क्वांटिटी हमेशा वन से छोटी है, तो इसलिए ये कभी जीरो नहीं हो सकता, ये दोनों जीरो हो सकते हैं और पहले वाला भी आपका जीरो नहीं हो सकता है। क्लियर है? फिर चलते हैं बच्चों आगे की तरफ और देखते हैं। देखो बच्चों अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है देखो हमारा, अगला है बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव। ये क्वेश्चन बच्चों बोनस हो गया था आपका, क्यों? क्योंकि इसके अंदर कोई भी ऑप्शन सही नहीं है आपका, इसलिए ये क्वेश्चन क्या हो गया था, बोनस हो गया था। चलिए बात करते हैं, यह है बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स। अगर बच्चों इसके अंदर आप करके देखेंगे, ठीक है, तो जी एक्स दे रखा है आपको sine x, sine two x, sine inverse t, और सारे ऑप्शन जी डैश में दे रखे हैं। तो बच्चों जैसे ही आप इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे, जी डैश एक्स बराबर sine inverse sine two x और साइन टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन होगा बच्चों two into cos two x, फिर माइनस साइन। आगे बच्चों जब आप इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो इसमें साइन इनवर्स एक्स के अंदर साइन एक्स को पुट करोगे और साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होगा कॉस एक्स। तो बच्चों इसमें से कुछ भी पुट कर लो आप, आपका आंसर जीरो ही आने वाला है। देखो g dash of pi by two की बात करें तो बच्चों साइन इनवर्स कितना बन जाएगा बच्चों, ये जीरो, तो इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, so zero into something zero. यहाँ पर भी बच्चों ये जीरो बन जाएगा, so zero minus zero will be equal to zero. ये किसकी वैल्यू है, g of pi by two. ऐसे ही बच्चों similarly minus pi by two put करोगे जी डैश, तो ये भी कितना आएगा, g dash pi by two भी बच्चों आपका जीरो हो जाएगा। इसके अलावा क्या पूछा है, दो ही पूछे आपसे, तो दोनों की वैल्यू बच्चों जीरो आएगी और आपको ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है, इसलिए 2017 में जब ये क्वेश्चन आया था तो वो आपका बोनस हो गया था, क्योंकि इसमें कोई भी ऑप्शन आपका सही नहीं है। क्लियर है? चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए क्या दिया है सेवन के अंदर। हाँ, ये क्वेश्चन देखो बच्चों बड़ा ही शानदार क्वेश्चन था। ऐसे क्वेश्चंस आजकल देखो बच्चों काफी ज्यादा पूछे जा रहे हैं JEE Advanced के अंदर, खास करके इसी टाइप के क्वेश्चंस, और इनको कैसे करना होता है आइए बात करते हैं।
देखो जो k equal to one से 98 और k से k plus one, ठीक है, इंटीग्रेशन भी लगा हुआ है, सिग्मा भी लगा हुआ है, k plus one divide by x into x plus one, ठीक है। देखो जब भी कोई भी क्वेश्चन आता है आपके पास में इनइक्वलिटी वाला, असमिका जिसमें होती है, तो आपको जैसा क्वेश्चन के अंदर डेटा दिया हुआ होता है उसी के करस्पॉन्डिंग आपको क्या करना होता है, एक इनइक्वलिटी जनरेट करनी होती है। तो यहां पर जब बच्चों आप बात करेंगे k plus one divide by x into x plus one, तो इसके अंदर जब आप एनालिसिस करेंगे तो आपको ये दिखाई देगा कि ये जो क्वांटिटी है आपके पास में ये वन अपॉन एक्स प्लस वन से तो बड़ी है और वन अपॉन एक्स से छोटी होगी। क्यों? क्योंकि आप इसका ग्राफ बना के देख सकते हो बच्चों, एक्स स्क्वायर प्लस वन ये क्वाड्रेटिक पैराबोला है, ये y बराबर x और ये y बराबर x plus one, ठीक है। ये जो ग्राफ बनेगा एक ऐसा बनेगा, एक यहाँ पर बनेगा, एक इधर बनेगा, ठीक है। तो ये x वाला होगा, ठीक है, इससे बड़ी होगी क्वाड्रेटिक और इससे क्या रहेगी, कम रहेगी, ठीक है ना। कुछ इंटरवल्स के लिए कम है, लेकिन आपकी क्योंकि ये वो लिमिट लगी हुई है तो उसके करस्पॉन्डिंग देखोगे तो सब जगह पर उससे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये तो बच्चों आपको लग रहा हो कि ये तो सबसे नीचे है, सबसे कम है, तो फिर ये सबसे बड़ा कैसे हो सकता है, क्योंकि इन सबका रेसिप्रोकल करना है, तो रेसिप्रोकल करोगे तो आपके सामने ऐसी एक इनइक्वलिटी जनरेट हो जाएगी। अब बच्चों आप इसको बड़े ही आसानी से कर सकते हो। पहले इनको इंटीग्रेट कर दीजिए तीनों को, इसको भी कर दीजिए, इसको भी कर दीजिए, तो ये आ जाएगा बच्चों L N of x plus one will be greater than k plus one, और ये बन जाएगा बच्चों आपका, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, x into x plus one, ये तो आपको लेके ही आना है। इसका तो अगर इंटीग्रेशन पॉसिबल होता तो हम करते ही क्यों। इसमें लिमिट पुट कर दीजिए बच्चों, कहाँ से कहाँ तक, k से k plus one तक। इधर भी लिमिट पुट कर दीजिए बच्चों, k से k plus one तक, ठीक है बच्चों। जैसे लिमिट पुट करोगे तो ये बनेगा आपका L N k plus two minus L N k plus one, ठीक है। ये बन जाएगा बच्चों आपका इंटीग्रेशन ही रहेगा, k plus one divide by x into x plus one, और ये बन जाएगा बच्चों आपका log k plus one, L N k plus one minus L N k। अब बच्चों आपको इसके सिग्मा अप्लाई करना है, इस पूरे पे क्या करना है आपको, सिग्मा अप्लाई करना है। तो देखो सिग्मा जब लगाओगे, ठीक है, k इक्वल टू वन से ninety eight, k equal to one से 98, इधर भी लगाओगे सिग्मा, इधर भी लगाओगे सिग्मा, k equal to one से 98। तो देखो बच्चों सारी टर्म्स कटेगी, इसमें सबसे पहली टर्म बचेगी आपके पास में लॉग एल एन, जब वन पुट करोगे तो कितना आएगा बच्चों, L N three minus L N two, जब बच्चों टू पुट करोगे तो ये बनेगा L N four minus L N three. तो जैसे देखो बच्चों इससे ये कट रहा है, इसके आगे वाली टर्म भी से भी एल एन फोर भी कटेगा, एल एन टू बच जाएगा लेकिन, ठीक है, ऐसे चलता रहेगा। लास्ट में बच्चों बचेगा इसमें L N hundred minus L N ninety nine. तो देखो बच्चों इधर से सेकंड टर्म बच रही है ना, तो इधर से भी सेकंड टर्म बचेगी लॉग हंड्रेड। तो देखो log hundred by log two, इधर तो बनेगा बच्चों लॉग फिफ्टी, और ये बन जाएगा बच्चों आपका इंटीग्रेशन आई, और इधर आ जाएगा बच्चों आपके पास कितना, इसमें भी वैल्यूज पुट करोगे वन से नाइनटी एट, तो इसमें बच्चों आएगा लॉग नाइनटी नाइन लास्ट टर्म, और पहली टर्म बचेगी बच्चों लॉग वन जो जीरो हो जाएगी आपके पास। तो ये इनइक्वलिटी आपके सामने आ जाएगी और अब आप अपना आंसर आसानी से दे सकते हो। देखो बच्चों आपका जो आई होगा वो लॉग 99 से तो छोटा होगा और लॉग 50 से बड़ा है बच्चों, ठीक है, तो इससे भी बड़ा होगा, किससे, 49 बाई फिफ्टी से भी बड़ा होगा। क्यों? क्योंकि लॉग 50 तो आपके पास में एक बहुत बड़ी एल एन ई के बेस पे 50 है, काफी बड़ा नंबर है, अगर इससे बड़ा है तो 49 बाई फिफ्टी से तो बड़ा होगा ही होगा बच्चों। क्लियर बात है? तो ये आपका इसके अंदर बी और डी ये दोनों ऑप्शन बच्चों कैसे हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है देखो हमारा क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट में देखिए हमें क्या करना है। देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर एट फिर से आपका किससे रिलेटेड है, सीरीज से रिलेटेड। ऐसा क्वेश्चन हमने पहले किया था, बिल्कुल उसी टाइप का क्वेश्चन ये आएगा वापस। Y of n बराबर one upon n, n plus one, n plus two up to n plus n और whole to the power one upon n. इसमें बच्चों वही करेंगे, सबसे पहले लॉग लेंगे, सो लॉग वाई एन बराबर आ जाएगा हमारे पास, ठीक है, वन अपॉन एन। देखो बच्चों ये इसके बाहर है, है ना, इस पूरे के बाहर है, तो सबसे पहले लॉग वन अपॉन एन, तो ये बन जाएगा बच्चों log n to the power minus one. फिर जो, जो बची हुई टर्म है बच्चों इसमें से वन अपॉन एन बाहर आ जाएगा और ये बनेगा log n plus one plus log n plus two up to last term आ जाएगी बच्चों लॉग एन प्लस एन, ठीक है, ऐसा बन जाएगा। अब देखो बच्चों इसमें एलसीएम ले लो और एलसीएम लेकर के एक काम कीजिए, माइनस एक भी बाहर आ जाएगा तो एन लॉग एन हो जाएगा, ठीक है। तो इस एन लॉग एन माइनस का एन लॉग एन है, इसमें से हर एक लॉग एन सबके साथ में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए। तो देखो ये पहले वाली जो टर्म है ये बन जाएगी आपके पास में n plus one upon n, ठीक है ना। एक लॉग एन इसको दे दिया, अगला लॉग एन इस दूसरे वाले को दे दीजिए बच्चों, तो ये बन जाएगा n plus two divide by n. ऐसे ही बच्चों लास्ट के अंदर एक लॉग दे दीजिए n plus n divide by n. इसीलिए बच्चों आपको ये दिया था, तो ये भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसको ध्यान से देखो बच्चों, एक तो माइनस साइन आएगा बाहर और एलसीएम लोगे तो एक आएगा एन लॉग एन, तो इसको ऐसे लिख सकते हो minus log n minus log n minus log n minus log n n time, और उस सबको एक एक को इनके साथ में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, तो आपके पास में ये आ जाएगा। अब देखो बच्चों ये सीरीज ऐसी बन गई लॉग वाई एन बराबर, अच्छा इसके डिवाइड में एक एन भी है, एलसीएम लोगे तो एक नीचे भी वो रहेगा, तो ये बन गया देखो बच्चों सिग्मा एल एन One plus r upon n और बाहर एक वन अपॉन एन और r equal to one से लेके एन तक, क्योंकि लास्ट टर्म आपकी एन प्लस एन ही है। वैसे बच्चों हमेशा वन से एन नहीं होता, इसमें लास्ट टर्म को चेक करना बहुत जरूरी होता है ना, कई बार टू एन थ्री एन दे देते हैं। L N of y n बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, ये कन्वर्ट हो जाएगा INTEGRATION में जीरो से वन, इसमें लिमिट लगी हुई है, limit n tending to infinity, ठीक है। ये बनेगा बच्चों आपका लॉग वन प्लस एक्स और ये बन जाएगा बच्चों आपका डी एक्स, ठीक है। इसको क्या करना है मेरे को, इसको मेरे को इंटीग्रेट करना है, तो इसको इंटीग्रेट कर दीजिए। देखिए कितना आ रहा है, ये आएगा बच्चों x into log one plus x minus x divide by one plus x. इसको बच्चों एक बार फिर इंटीग्रेट करना है तो इसमें एक ऐड कर दो और एक सब्ट्रैक्ट कर दो, लास्ट में लिमिट एक साथ पुट कर देंगे तो ये बनेगा x into log one plus x minus x plus one upon x plus one, one, one का INTEGRATION होगा बच्चों x plus one upon one plus x, तो लॉग वन प्लस एक्स, ठीक है ना, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इंटू डी एक्स था यहाँ पर। इसमें बच्चों अब लिमिट पुट कर दीजिए जीरो से लेकर के वन तक, तो इधर आते हैं, देखो इधर पुट करते हैं कितना आएगा बच्चों, वन पुट करोगे तो आएगा one into log two, so ये आ जाएगा आपके पास में लॉग टू। यहाँ वन पुट करोगे तो ये बन जाएगा बच्चों माइनस वन, और यहाँ वन पुट करोगे तो ये बन जाएगा बच्चों लॉग टू। जीरो पुट करोगे तो सारी टर्म जीरो हो जाएगी बच्चों, ये जीरो ये जीरो, यहाँ पर लॉग वन ये भी जीरो, तो ये आ जाएगा बच्चों log two plus log two, two log two, so that is log four upon e, और उधर है बच्चों आपके पास में एल एन एल, ठीक है ना, इधर भी हमने लॉग वाई एन, ठीक है ना, कितना था वाई एन, तो वाई एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों फोर बाई ई। और ध्यान से देखिए बच्चों, आपसे क्या बोला गया है कि ये लिमिट एल के बराबर है तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एल कितना होगा, तो एक्चुअली आपसे फोर अपॉन ई का ग्रेटेस्ट इंटीजर पूछा गया है। एडवांस में देखिए हर पॉइंट का बड़ा इंपॉर्टेंट मीनिंग होता है, ठीक है ना, बहुत सारी चीजें क्वेश्चन में दी हुई होती है, हर क्वेश्चन को बड़े ही ध्यान से देखना है। बच्चों ई दो से बड़ा नंबर होगा, चार को जब दो से बड़े नंबर से डिवाइड करोगे तो वन पॉइंट समथिंग आएगा, जिसका ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू बच्चों एक आएगी और इसका आपका सही आंसर हो जाएगा वन। क्लियर है? फिर चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए क्या दिया है हमें क्वेश्चन नंबर नाइन में। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखो बच्चों एक बहुत ही स्टैंडर्ड INTEGRATION आपसे पूछा गया है, और अभी अभी देखो JEE Advanced 2018 में ये क्वेश्चन आया था। एक स्टैंडर्ड इक्वेशन बच्चों six plus two eight, eight divide by four two, और जब भी अगर दो फैक्टर की पावर का सम अगर बच्चों टू आता है तो ये एक स्टैंडर्ड INTEGRATION होता है। इसमें से किसी भी एक फैक्टर को बाहर निकाल लीजिए और बाहर इतना निकालिए कि बाहर आपके पास में x प्लस वन की पावर दो आ जाए। तो देखो बच्चों क्योंकि इसकी पावर चार है तो अगर मैं वन प्लस एक्स को निकालना चाहूँ, ठीक है, या वन माइनस एक्स को, जिसको भी निकालना चाहे, अगर मैं वन प्लस एक्स को बाहर निकालना चाहूँ तो मेरे को यहाँ पर एट चाहिए होगा दो की जगह पे। और अब मैं ऐसे तो इसको कर नहीं सकता कि मैं काट के दो को आठ कर दूं, तो फिर मैं क्या करूंगा, इसको वन प्लस एक्स की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया और वन प्लस एक्स की पावर सिक्स से डिवाइड कर दिया। डिवाइड करने से क्या हो जाएगा, वहां पर एट आ जाएगा और पावर फोर को बाहर निकाल लीजिए, ऊपर पावर वन बाई फोर है तो बाहर कॉमन आ जाएगा आपके पास में one upon one plus x की पावर टू। बच्चों जरूरी नहीं था आप इसी फैक्टर को निकालें, आप दूसरे वाले फैक्टर को भी निकाल सकते थे, वहां पर भी आप एट बना करके वन माइनस एक्स की पावर टू को बाहर निकाल सकते थे। लेकिन देखिए हमने इसको निकाला है तो इसके करस्पॉन्डिंग देख लें आगे कितना होगा, one minus x divide by one plus x की पावर सिक्स अपॉन फोर। ठीक है बच्चों, ये जो ऊपर वन प्लस रूट थ्री दे रखा है ये बस आपको फाइनल कैलकुलेशन अच्छी बन जाए उसके लिए दिया है, इसका और कोई काम नहीं है क्वेश्चन में। ठीक है, इसको देख के कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, अब क्या करेंगे बच्चों, अब ये एक सिंपल INDEFINITE INTEGRATION है बच्चों, आपको इसको करना है। One minus x upon one plus x को टी मान लीजिए, one minus x upon one plus x को, और टी मत मानिए बच्चों, पावर में जितना भी आपके पास में रेसिप्रोकल में होता है ना उतनी पावर इधर ले लीजिए, टी की पावर फोर। ठीक है, इसको कीजिए बच्चों, देखो कितना आ रहा है, देखिए इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो नीचे आएगा वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, इसीलिए बच्चों हमने इसको बाहर निकाला था, इसका पर्पज यही था। ऊपर वाले का differentiation minus one plus x, फिर माइनस साइन, नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन वन, ऊपर वाला as it is into d x बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, four t cube into d t. देखो बच्चों सिंप्लीफाई करो, माइनस का एक्स और यहाँ पर माइनस माइनस प्लस का एक्स, ये तो कट जाएगा, माइनस का दो आएगा उसको इधर डिवाइड कर देना, तो d x upon one plus x का होल स्क्वायर बराबर माइनस का two t cube into d t. ठीक है, ये आ जाएगा। इसको यहाँ पुट कर दो, देखो बच्चों ऊपर बाहर माइनस साइन, टू को भी बाहर ले लीजिए, रूट थ्री प्लस वन को एक बार चलो यहाँ पर आपने बना दिया है तो ऐसा लिख लो, t cube into d t और डिवाइड बाई नीचे कितना आएगा देखो बच्चों, टी की पावर फोर माना था, फोर तो कट जाएगा लेकिन टी की पावर सिक्स रह जाएगा। ठीक है, इसके साथ में देखो बच्चों आपको लिमिट दे रखी है, किसकी लिमिट दे रखी है आपको, x की, आपको t चाहिए। देखो बच्चों जब x zero होगा तो t भी कितना होगा बच्चों, t one हो जाएगा, और जब x वन बाई टू होगा तो एक बार पुट कर लो one minus one by two, ये होगा बच्चों one by two divide by one plus one by two, three by two, two से टू कट जाएगा तो ये आएगा बच्चों वन बाई थ्री, तो ये बन जाएगा आपके पास में वन अपॉन थ्री का फोर्थ रूट।
ठीक है ना, वन अपॉन थ्री का फोर्थ रूट, क्योंकि ये किसकी वैल्यू है, टी की पावर फोर की वैल्यू है, ठीक है। इसको इंटीग्रेट करते हैं, देखो बच्चों टी क्यूब से ये कट जाएगा, नीचे बचेगा टी क्यूब जिसका इंटीग्रेशन होगा माइनस, तो बाहर माइनस है वो प्लस हो जाएगा, two divide by minus three plus one two आएगा, और रूट थ्री प्लस वन और डिवाइड बाई टी स्क्वायर, और इसमें लिमिट पुट कर दीजिए वन से लेकर के वन अपॉन थ्री का कितना आया था बच्चों, वन अपॉन थ्री का फोर्थ रूट आया था, तो वो इसमें पुट कर दीजिए। टू से टू कट जाएगा और रूट तीन प्लस वन, देखो बच्चों जब आप इसके अंदर वन अपॉन ये पुट करोगे कितना, वन अपॉन रूट थ्री का फोर्थ रूट, तो ये कितना बनेगा बच्चों, रूट थ्री बनेगा, लेकिन जब इसमें पुट करोगे तो ये ऊपर आ जाएगा और ये बन जाएगा आपके पास में रूट थ्री, और जब वन पुट करोगे बच्चों तो ये आ जाएगा माइनस वन। तो जैसे मैंने कहा था कि ये लास्ट में आपका कैलकुलेशन आसान करने में काम में आएगा, और root three plus one into root three minus one बराबर थ्री माइनस वन, और इससे आपका जो आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, टू। तो ये है बच्चों इसका सही आंसर। तो बिल्कुल एकदम स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन था, ठीक है, जो बहुत बार हम लोग क्लास में बताते हैं आप लोगों को, आप लोगों ने किए होंगे कि कैसे जब दो फैक्टर्स की पावर सम आ जाए तो कैसे उसको इंटीग्रेट करना होता है। क्लियर है? आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है देखिए बच्चों हमारा question number ten. Question number ten में क्या करना है देखो बच्चों, एक लिमिट से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है, जिसको हम बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि कैसे करेंगे। चलिए बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन के बारे में। तो देखते हैं यहाँ पर देखिए फिर से सीरीज आ रही है हमारे सामने। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो सबसे पहले देखो ऊपर भी एक सीरीज है, नीचे भी एक सीरीज है, दो सीरीज है एक्चुअली यहाँ पर। तो ये सब जगह पे क्यूब रूट है ना, वन का क्यूब रूट, टू का क्यूब रूट, ये एन का क्यूब रूट, ठीक है ना, इस तरीके से। और नीचे सब टर्म के अंदर आपके पास स्क्वायर है और आपको ये लिमिट कैलकुलेट करनी है। तो देखो क्या करेंगे, सबसे पहले तो इस n की पावर वन बाई थ्री से ऊपर सब जगह डिवाइड कर दो, तो ये बन जाएगा आपके पास में ऊपर वाली जो सीरीज है, ठीक है ना, वन अपॉन एन का क्यूब रूट प्लस दूसरी टर्म बन जाएगी आपके पास टू अपॉन एन का क्यूब रूट, और ऐसे चलता रहेगा एन अपॉन एन का क्यूब रूट, ठीक है ना। नीचे एन की पावर सेवन बाई थ्री है, उसमें से एन की पावर वन बाई थ्री से ऊपर डिवाइड कर दिया। यहाँ बचेगा बच्चों एन स्क्वायर, ठीक है। तो एक काम करते हैं, नीचे से सब जगह से एन स्क्वायर कॉमन निकाल लेते हैं, तो ये बन जाएगा आपके पास में one upon a plus one upon n का होल स्क्वायर। ऐसे दूसरी टर्म बन जाएगी one upon a plus two upon n का whole square and so on, last term one upon a plus one n upon n का होल स्क्वायर।
ऐसी आपके पास में दो सीरीज बन जाएगी, एक ऊपर और एक नीचे, ठीक है। और ये आपका कंप्लीट हो जाएगा, n की पावर वन बाई थ्री ऊपर चला गया और नीचे से एन स्क्वायर जो आया उससे एन स्क्वायर कट गया। अब बच्चों सिग्मा बनाने के लिए ऊपर वाला मेरे पास में क्या बन जाएगा, सिग्मा आर अपॉन एन का क्यूब रूट, ठीक है। लेकिन मेरे को एक वन अपॉन एन भी चाहिए बच्चों, तो वन अपॉन एन से इसको भी डिवाइड कर लो, इसको भी डिवाइड कर लो, तो इसके साथ में आ जाएगा one upon n divide by, नीचे वाला बन जाएगा sigma one divide by a plus r का होल स्क्वायर और into one by n. R की लिमिट सेम है दोनों के अंदर बच्चों, आर इक्वल टू वन से आर इक्वल टू एन, यहाँ पर भी आर इक्वल टू वन से आर इक्वल टू एन। अब देखो क्या होगा इसके अंदर, अब इसको हम इंटीग्रेशन में कन्वर्ट करना है तो बड़ी आसानी से हम इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। ऊपर वाला हो जाएगा आपका जीरो से एक और कितना हो जाएगा क्यूब रूट ऑफ एक्स, ठीक है ना, cube root of x into d x, और नीचे वाला हो जाएगा बच्चों आपका कितना one upon a plus x का whole square into d x और इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो से वन। देखो ऊपर वाले को इंटीग्रेट करेंगे तो आएगा x to the power one by three plus one, that is x to the power four by three divide by four by three, तो बाहर आ जाएगा थ्री बाई फोर। इसमें लिमिट पुट करनी है मेरे को जीरो से वन, और नीचे वाले का इंटीग्रेशन होगा बच्चों minus one upon a plus one, so minus one upon a plus x, और ये हो जाएगी लिमिट अगेन जीरो से वन। तो देखो कितना आ रहा है बच्चों, वन पुट करोगे तो वन, जीरो पुट करोगे तो जीरो, तो ऊपर तो आ जाएगा थ्री अपॉन फोर और नीचे आ जाएगा बच्चों जब वन पुट करोगे तो बाहर माइनस साइन है, और जब जीरो पुट करोगे तो बाहर माइनस साइन है वो प्लस हो जाएगा, तो ये आएगा बच्चों एक one by a minus one upon a plus one, और ये कितना दे रखा है हमें, ये दे रखा है हमें फिफ्टी फोर के बराबर। तो इस इक्वेशन को बच्चों हम बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। क्या करेंगे, इसमें रेसिप्रोकल कर लीजिए या कहीं फिफ्टी फोर को नीचे ले आइए, so one upon a minus one upon a plus one बराबर three upon four into fifty four, three का से डिवाइड हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा eighteen, eighteen into four, one upon eighteen into four, eighteen into two thirty six, seventy two, ठीक है। तो ऊपर तो आ जाएगा देखो बच्चों a plus one minus a one और divide by a into a plus one बराबर वन बाई सेवेंटी टू। तो देखो यहाँ से दो वैल्यूज आएगी मेरे पास जब मैं सॉल्व करूंगा, क्या क्या, एक तो ए की वैल्यू एट आएगी, देखो एट इसको सेटिस्फाई कर रही है, चेक कर लो सीधा, ठीक है ना। ए की जो वैल्यूज है then the possible values of a, alpha नहीं एक्चुअली ए है ये, है ना, then the possible values of a, ठीक है ना, ए की पॉसिबल वैल्यूज। तो एक तो देखो इसको एट सेटिस्फाई कर रहा है, डायरेक्ट चेक कर लो, चाहो तो उसको सॉल्व कर लो, क्योंकि हमें ए की वैल्यूज ही चेक करना है। तो एट इंटू नाइन सेवेंटी टू होगा, तो एक तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा, एक बच्चों ये भी करेक्ट होगा माइनस नाइन वाला भी, क्योंकि minus nine into minus eight हो जाएगा तो वो भी आपका सेवेंटी टू हो जाएगा। तो बी और डी दोनों ऑप्शंस आपके सही है, ठीक है। फिर चलते बच्चों आगे की तरफ, अगला क्वेश्चन देखते हैं, that is question number eleven.
ये देखिए बच्चों कब पूछा गया था, ये आया था आपके पास में JEE Advanced 2019, ठीक है ना, इससे एक साल पहले, ठीक है ना, 21 के पहले 20, 20 के पहले 19 के अंदर। देखिए बच्चों 27 आई स्क्वायर पूछा है तो वो सब आ जाएगा, आप तो इस INTEGRATION को कीजिए और उसके बाद में देखिए कि क्या आ रहा है। तो देखिए कैसे करेंगे, आई बराबर इसके अंदर वही चौथी प्रॉपर्टी लगाएंगे हमारी, two upon pi minus a plus a. तो अगेन देखिए डी एक्स, इसके ऊपर इंपैक्ट आएगा one minus one plus e की पावर माइनस साइन एक्स, ठीक है ना, minus of sine theta will be equal to minus sine theta. इस पर बच्चों कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहां से कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सीधा two minus cos two x और साथ में कितना है मेरे पास डी एक्स। तो ये है मेरे पास में सेकंड INTEGRATION, ये था पहला INTEGRATION, इन दोनों को ऐड कर दीजिए इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू। तो देखिए मेरे पास में कितना आएगा, टू आई बराबर टू अपॉन पाई कॉमन आ जाएगा, ठीक है ना, टू अपॉन पाई दोनों के अंदर है, साथ में बच्चों लिमिट भी सेम है मेरे पास, माइनस पाई पाई फोर से प्लस पाई पाई फोर। इसके बाद में क्या होगा बच्चों, इसमें एक फैक्टर ये कॉमन आएगा, इसको कॉमन निकाल लो, one upon two minus cos two x दोनों जगह पे है, इसको कॉमन ले लिया, तो पीछे बचा बच्चों मेरे पास यहाँ पर तो one upon one plus e की पावर साइन एक्स, और इसके अंदर जैसे अभी एक क्वेश्चन में हमने पहले किया था नेगेटिव पावर को पॉजिटिव बना दिया, तो इसको ऊपर ले आए तो ये बन जाएगा e to the power sine x divide by one plus e to the power sine x. तो अगेन देखिए आपका ये फैक्टर तो कट जाएगा, वन प्लस ई की पावर साइन एक्स से वन प्लस ई की पावर साइन एक्स, कितना आएगा one upon two minus cos two x, cos two x का फॉर्मूला लगा दीजिए तो कितना आएगा, देखो टू से टू कैंसिल आउट हो गया, और अब देखो बच्चों हमें दिखाई देगा यहाँ पर कितना आई बराबर वन अपॉन पाई, तो थोड़ी देर के लिए इस पाई को इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, ताकि अपने को कंफ्यूजन ना हो। पाई आई बराबर, ये देखो बच्चों इवन फंक्शन है तो इसको टू टाइम कर दीजिए, टू टाइम जीरो से पाई पाई फोर, और इसके अंदर बच्चों कॉस टू थीटा का फॉर्मूला लगाइए, तो देखो बच्चों कॉस टू थीटा का फॉर्मूला होता है two minus one minus tan square x divide by one plus tan square x, ठीक है, ऊपर वन इंटू डी एक्स। इसको सिंप्लीफाई कीजिए तो देखिए टू को भी उधर ले जाइए तो ये बन जाएगा pi I divide by two बराबर कितना आ जाएगा बच्चों one plus tan square x ऊपर आ गया sec square x divide by, नीचे देखो आएगा two plus two tan square x minus one plus tan square x, तो बच्चों two tan square x plus tan square x will be three tan square x और plus two minus one will be one और लिमिट फ्रॉम जीरो से पाई पाई फोर।
ये देखो बच्चों बहुत ही एक नॉन इंटीग्रेशन है, आप सबने बहुत बार किया होगा। पाई आई अपॉन टू बराबर कितना आ जाएगा, टेन एक्स को टी पुट करेंगे तो ऊपर वाला बन जाएगा डी टी, ये बन जाएगा आपका three t square plus one, और इसको आपको इंटीग्रेट करना है बच्चों कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके वन तक। वन तक क्यों? क्योंकि यहाँ पर कितना आएगा टेन पाई पाई फोर आपका वन हो जाएगा, टेन जीरो जीरो हो जाएगा। टेन एक्स को हमने क्या माना था, टी माना था यहाँ पर, ठीक है बच्चों। इसका इंटीग्रेशन आएगा one upon root three into tan inverse root three, तो रूट थ्री टी, इसमें लिमिट पुट करेंगे हम जीरो से लेके वन तक, तो जब वन पुट करोगे तो टेन इनवर्स रूट थ्री, ये होता है बच्चों पाई अपॉन थ्री, ठीक है। तो एक रूट थ्री पहले से नीचे प्रेजेंट था, so pi upon three root three, और जीरो पुट करोगे तो जीरो, और इधर है बच्चों हमारे पास में pi I divide by two. तो जैसे मैंने कहा था, आप तो बस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, आंसर ऑटोमेटिक आ जाएगा। देखो पाई से पाई कट गया, हमें आई स्क्वायर चाहिए तो आई स्क्वायर की वैल्यू आएगी बच्चों फोर अपॉन ट्वेंटी सेवन, और जब आप यहाँ पर four upon twenty seven put करोगे इसकी जगह पे तो ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी सेवन कट जाएगा और इसकी वैल्यू आ जाएगी आपके पास में जीरो फोर, ठीक है। तो ये बच्चों आपका इसका आंसर हो जाएगा। इंटीजर टाइप क्वेश्चंस था तो फोर आपको इसमें आंसर फिल करना है। फिर चलते हैं बच्चों आगे की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन क्या है देखो हमारा, अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ये देखो बच्चों 2019 का ही क्वेश्चन है फिर से, ठीक है ना। 19 में दो क्वेश्चन आए थे, जीरो से pi by two three root cos theta divide by root cos theta plus root sine theta की पावर फाइव। देखिए बच्चों कैसे सॉल्व करेंगे। हमने ऐसे बहुत इंटीग्रेशन किए थे जिसमें ऊपर कॉस नीचे कॉस और साइन थे, लेकिन वो बड़े आसानी से हो गए थे क्योंकि ऊपर भी फैक्टर पे पावर एक होती थी नीचे भी एक, तो वो कट जाता था। लेकिन जैसे मैंने कहा देखो बच्चों ये आईआईटी का क्वेश्चन है तो यहाँ थोड़ा तो आपको मेहनत करना पड़ेगा, इतना आसान नहीं दिया जाएगा कि आप एक ही लाइन में उसको सॉल्व कर लें। Root sine theta plus root cos theta की काम वही करना है, बट थोड़ा सा आगे बढ़ करके, है ना। फाइव कॉस साइन में कन्वर्ट हो जाएगा, साइन कॉस के अंदर चौथी प्रॉपर्टी हमने यूज कर ली। अगेन ये equation number one, equation number two, फिर से वही बात, दोनों इक्वेशन को ऐड किया, काम वही कर रहे हैं देखो आज भी, ठीक है ना। वही एक फैक्टर कट जाएगा आपका, तीन बाहर कॉमन, ठीक है ना, जीरो से पाई पाई टू, ऊपर आएगा बच्चों root cos theta plus root sine theta, ठीक है। तो ऊपर तो वन और नीचे से एक फैक्टर बच्चों आपका कम हो जाएगा, root sine theta plus root cos theta और इसकी पावर फोर। इसके बाद में बच्चों वही काम अगेन फिर से आपके पास, ठीक है, इसमें से रूट कॉस थीटा को बाहर निकालेंगे तो रूट कॉस थीटा की पावर फोर होगा बच्चों कॉस स्क्वायर थीटा, जो बन जाएगा आपके पास में three sec square theta into d d theta, और साथ में आएगा बच्चों यहाँ पर root tan theta और प्लस वन की पावर फोर। ये किसकी वैल्यू है बच्चों, टू आई की वैल्यू है अगेन ये, ठीक है। फिर से देखो बच्चों क्या करना है हमें, अब वही देखो टेन थीटा और सेक थीटा में आ गया, एक नॉन टाइप का इंटीग्रेशन है। टेन थीटा को पुट करेंगे बच्चों टी स्क्वायर, तो sec square theta into D theta कितना बन जाएगा मेरा टू टी डी टी, ठीक है। ये टू टी डी टी आ गया, ये यहाँ पुट करेंगे सेक स्क्वायर थीटा की जगह, सो आई बराबर हो जाएगा मेरे पास three by two integration of T square माना था तो इसलिए ये बन गया टू टी डी टी और डिवाइड बाई नीचे बन जाएगा मेरे पास टी प्लस वन की पावर फोर, ठीक है। क्यों टेन थीटा को टी स्क्वायर माना था, एक टू से टू कट जाएगा, इसमें वन ऐड कर दिया, वन सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो ये बन जाएगा आई बराबर three time T plus one upon T plus one, ये बन जाएगा बच्चों one plus T plus one का होल क्यूब और minus one upon T plus one की पावर फोर। इन दोनों इंटीग्रेशंस को बच्चों हम बहुत ही आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं और हमारी लिमिट पुट कर सकते हैं। लिमिट क्या होगी उसके बारे में बात करें तो जब बच्चों देखो आपके पास में टी जीरो होगा तो ये जीरो होगा, और जब टी पाई बाई टू होगा टेन थीटा तो टी की वैल्यू कितनी होगी बच्चों, इन्फिनिटी। तो जीरो से इन्फिनिटी इसमें पुट करना है। तो देखो बच्चों जब इन्फिनिटी पुट करोगे तब तो ये जीरो माइनस जीरो आएगा, लेकिन माइनस साइन जब जीरो पुट करोगे, अच्छा अभी तो पहले इंटीग्रेशन तो करो, अभी तो हमने इंटीग्रेशन ही नहीं किया, सीधी लिमिट पुट कर रहे हैं। इसका इंटीग्रेशन होगा टी प्लस वन की पावर माइनस थ्री, तो ये बन जाएगा minus two, so minus two one upon minus two into T plus one का होल स्क्वायर, और ये बन जाएगा बच्चों one upon plus three T plus one का होल क्यूब। अब इसमें लिमिट पुट कर दो जीरो से इन्फिनिटी। देखो बच्चों इन्फिनिटी पुट करोगे तो दोनों टर्म जीरो हो जाएगी, थ्री टाइम जीरो और ये भी टर्म हो जाएगी जीरो, फिर माइनस साइन, जब जीरो पुट करोगे तो यहां भी माइनस साइन है तो ये हो जाएगा बच्चों प्लस वन बाई टू और माइनस, जब बच्चों यहां पर जीरो पुट करोगे तो ये हो जाएगा वन बाई थ्री। इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा three by two minus one that will be equal to one by two. अब बच्चों आप ये सोचेंगे कि इंटीजर टाइप क्वेश्चन में वन बाई टू कैसे आ सकता है, तो बच्चों 2020 में जो क्वेश्चन, 19 में जो क्वेश्चन में एक पेपर में जो आया था उसमें आपके डेसिमल टाइप के आंसर्स भी आजकल आते हैं, तो आप ऐसा मत सोचिए कि इंटीजर ही लेके आना है, ठीक है ना, डेसिमल टाइप का आंसर भी आ सकता है। इस क्वेश्चन का आंसर आपका वन बाई टू ही था। क्लियर है? फिर चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और क्वेश्चन नंबर थर्टीन है बच्चों हमारा JEE Advanced 2020। देखिए बच्चों हम 2020 की तरफ अग्रसर हो रहे हैं, तो चलिए बात करते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो क्वेश्चन में देखिए हमें क्या दिया गया है बच्चों, हमें इस इंटीग्रेशन को करना है।
एफ आर से आर में एक डिफरेंशिएबल फंक्शन है such that its derivative f dash is continuous, ठीक है ना, इसका डेरिवेटिव कंटिन्यूअस है। आपको कुछ डेटा दिया गया है, एफ ऑफ पाई की वैल्यू माइनस सिक्स से आपको जरूरत पड़ सकती है। कैपिटल एफ की डोमेन जीरो से pi codomain R is defined by this, ठीक है ना, ये कैपिटल एफ एक्स एक कोई फंक्शन है और इसकी वैल्यू टू दी है और एफ ऑफ जीरो पूछा है। तो चलिए हम तो इसको इंटीग्रेट करते हैं, फिर जो भी आएगा उसको देखा जाएगा। F dash x into cos x plus दूसरा है बच्चों आपके पास में f x into cos x. एक काम करते हैं बच्चों, पहले पहले वाले में INTEGRATION BY PARTS लगाएं, फिर बात करेंगे दूसरे की तरफ। हो सकता है बहुत बार इसकी जरूरत ही नहीं पड़ती है, और अगर जरूरत पड़ेगी तो फिर देखेंगे। देखो बच्चों इसके अंदर INTEGRATION BY PARTS लगाएंगे, इसको लेंगे पहला फंक्शन, इसको लेंगे दूसरा फंक्शन, तो इसका इंटीग्रेशन आएगा आपके पास में f of x into cos x, फिर आएगा बच्चों minus sign, f dash x का इंटीग्रेशन एफ एक्स और कॉस एक्स का इंटीग्रेशन होगा बच्चों साइन एक्स, ठीक है ना, कितना आ जाएगा साइन एक्स, साथ में कॉस का माइनस साइन होता है बच्चों, यहाँ पर प्लस हो जाएगा, और लिमिट जीरो से पाई इंटू डी एक्स, और इसके अंदर बच्चों लिमिट पुट करनी है मेरे को जीरो से पाई। साथ में बच्चों इस इंटीग्रेशन को देखा हमने, यह है जीरो से पाई, कितना है बच्चों f of x into cos x. अब देखो बच्चों यहां पर तो है कैपिटल एफ एक्स और यहां पर है मेरे पास में स्मॉल एफ एक्स, लेकिन जब भी मैं इंटीग्रेशन करता हूं तो मेरे को दोनों जगह पर मैं चाहता हूं कि सेम टाइप का इंटीग्रेशन बन जाए, तो स्मॉल एफ एक्स या कैपिटल एफ एक्स में से किसी एक को कन्वर्ट करें, तो यहां से देखो बच्चों इसी स्टेटमेंट से capital F x equal to आ जाएगा small f x Leibniz rule से। तो इसमें लिमिट पुट करोगे बच्चों एफ ऑफ पाई, तो वहां से आएगा देखो f of pi into cos pi, cos pi की वैल्यू होती है बच्चों माइनस वन, माइनस जब जीरो पुट करोगे तो आएगा f of zero, small f of zero into cos of zero, तो यहां से आ जाएगा आपके पास में एफ ऑफ जीरो। क्लियर। इसमें बच्चों एफ एक्स को जब कैपिटल एफ एक्स पुट करोगे तो ध्यान से देखिए बच्चों, ये कैपिटल एफ ऑफ एक्स, ठीक है, इस एफ एक्स का डेरिवेटिव और ये साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स, तो एक्चुअली बच्चों ये बन जाएगा आपके पास में एफ ऑफ एक्स इंटू किसका, साइन एक्स का, ठीक है ना, इन दोनों का डेरिवेटिव। तो डेरिवेटिव है तो कुछ नहीं करना, सीधा लिमिट पुट करना है, क्योंकि डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन दोनों एक साथ आ जाए तो कुछ मत कीजिए, सीधा लिमिट पुट कर दीजिए। एफ ऑफ पाई पुट करोगे तो sine pi zero, zero put करोगे तो b zero. F of pi के वैल्यू बच्चों माइनस सिक्स, तो six minus f of zero, इसका आंसर आ जाएगा जीरो। और ये बच्चों इक्वल टू में आपको इस इंटीग्रेशन की वैल्यू दे रखी है टू, तो यहां से आपका एफ ऑफ जीरो की वैल्यू आ जाएगी सिक्स माइनस टू बराबर फोर, और यही बच्चों क्या है आपका आंसर। ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो इसी साल 2020 में पूछा गया था।
आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर 14। देखिए क्या करना है इस क्वेश्चन में, which of the following inequality is true. देखिए आपको बताना है कि इसमें से कौन सी इनइक्वलिटी ट्रू है बच्चों। तो देखिए एक काम कीजिए, जितने भी आपके पास में है x cos x, x sin x, x square sin x, x square cos x, ऐसे लग रहा है कि इनइक्वलिटी कैसे आएगी। तो एक काम करते हैं बच्चों, हम सबको इनके एक्सपेंशन पता है, ठीक है, क्योंकि पूरे एक्सपेंशन को इंटीग्रेट ना करके अगर हम उसका कुछ पार्ट लेंगे, ठीक है, तो वहां पर एक इनइक्वलिटी बन जाएगी, ठीक है। कैसे, जैसे देखो बच्चों, x cos x का एक्सपेंशन होता है one minus x square upon two factorial. ऐसे फिर बच्चों अगली टर्म भी आएगी, लेकिन वो टर्म बच्चों इसमें ऐड होगी, ठीक है ना। तो x इंटू कॉस एक्स क्या होगा, वो इससे ज्यादा होगा, ठीक है, x इंटू कॉस एक्स जो होगा वो इससे ज्यादा होगा। तो एक काम करते हैं, इसको i ले लेते हैं, जो आपको ये जो दे रखा है इसको I one, तो I one की जो वैल्यू होगी वो किसी के इससे ज्यादा होगी। इसको बच्चों आप इंटीग्रेट कर लीजिए जीरो से वन तक, आपका आंसर सीधा आ जाएगा। X का integration x square by two minus x cube का integration x to the power four upon four into two eight. इसमें लिमिट पुट कर दीजिए जीरो से one, one by two minus one by eight, zero put करोगे तो जीरो, एट एलसीएम आएगा four minus one three by eight. तो I one की वैल्यू आएगी बच्चों थ्री बाई एट से ग्रेटर। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है बच्चों आपका। ऐसे ही बच्चों दूसरे के अंदर कीजिए x sin x के अंदर, इसको आई टू मान लेते हैं। तो देखो आई टू की वैल्यू ग्रेटर होगी x, sin x का क्या होता है बच्चों, x minus x cube upon three factorial. मैंने इतना ही पार्ट लिया है क्योंकि इसके अंदर और भी होता है, ठीक है। तो ये बच्चों इनइक्वलिटी बन जाएगी, ठीक है। आई टू इससे क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। इसका इंटीग्रेशन होगा बच्चों x cube upon three minus x की पावर फोर, x की power five upon five, five into six, six into five होता है बच्चों थर्टी, ठीक है। इसके अंदर लिमिट पुट कर दीजिए, कहां से कहां, जीरो से वन। इस बार एलसीएम आएगा बच्चों थर्टी, थ्री से डिवाइड करोगे तो आएगा बच्चों कितना, टेन माइनस वन, कितना हो जाएगा नाइन बाई थर्टी, तो नाइन बाई थर्टी आ जाएगा बच्चों थ्री बाई टेन। बिल्कुल आपको देखो यही दिया गया है three by ten. Similar way में बच्चों आप सी और डी के अंदर भी ऐसे दो दो टर्म को आप इंटीग्रेट कीजिए तो इसके अंदर आपका वन बाई टू नहीं आएगा, बट इसमें आपका फिर से टू बाई नाइन आ जाएगा। तो आपका ए बी और डी ये तीनों ऑप्शंस क्या होंगे बच्चों, सही होंगे। क्लियर है? चलिए आगे चलते सेम वे में जैसे हमने I one और आई टू निकाला है उसी तरीके से यहाँ से x से मल्टीप्लाई किया था, वहां पर आपको एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना है और यही काम आपको करना है। आगे बात करते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन।
देखिए बच्चों इस क्वेश्चन में क्या करना है। बच्चों यहाँ पर दे रखा है आपको एक डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है ना। Let b a non zero real number, b non zero real number है। सपोज एफ आर से आर में डिफरेंशिएबल फंक्शन है और एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन है। If the derivative of f dash of f satisfy this equation, अगर इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है derivative, then which of the following statement is are true. तो देखिए बच्चों इसको इंटीग्रेट कीजिए, एफ डैश एक्स का मतलब कितना हो गया बच्चों, एफ एक्स को नीचे ले आइए तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा बच्चों, एफ एक्स को टी मानेंगे तो लॉग एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स के रेस्पेक्ट में इसका डिफरेंशिएशन होगा बच्चों कितना, one upon b into tan inverse x upon b plus c. Constant को ऐड करना मत भूलिएगा। इसके लिए बच्चों एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन दी है तो एक्स की वैल्यू जीरो पुट करोगे तो ये वन, तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, जीरो आ जाएगी। ठीक है, लॉग वन जीरो होता है, एफ ऑफ जीरो वन, तो लॉग वन जीरो, ये जीरो, तो सी भी कितना आ गया जीरो। तो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, ई की power one upon b into tan inverse x upon b. ठीक है, ये क्या बन जाएगा बच्चों आपका फंक्शन। ठीक है, अब देखो ध्यान से, एफ ऑफ एक्स यहां से पता चल रहा है हमेशा पॉजिटिव होगा क्योंकि ई की पावर है, तो एफ ऑफ एक्स हमेशा पॉजिटिव है, एक्स स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होगा, बी स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होगा। ठीक है, तो चाहे कुछ भी हो जाए आपके पास में एक्स और बी, एफ डैश एक्स आपका ऑलवेज कैसा होगा बच्चों, ग्रेटर देन जीरो। और अगर f dash x greater than zero है और बी ग्रेटर देन जीरो के लिए एफ आपका कैसा हो जाएगा, increasing function. B less than zero के लिए भी बच्चों इंक्रीजिंग फंक्शन ही होगा क्योंकि बी पे डिपेंड ही नहीं करेगा। साथ में बच्चों बात करें अगर f of x into f of minus x, ठीक है, देखो f of x into f of minus x, तो देखो बच्चों एफ ऑफ एक्स के अंदर यहाँ पर प्लस एक्स होगा और माइनस में माइनस होगा, तो ये बन जाएगा बच्चों ई की पावर जीरो, क्योंकि इसी डेटा एक बार प्लस में आएगा और एक बार माइनस में, बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी और दोनों कट के ई की पावर जीरो, तो ये वन आ जाएगा। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, f of x into f of minus x बराबर वन। लेकिन बच्चों डी ऑप्शन आपका गलत है, अगर आप एफ ऑफ एक्स में से एफ ऑफ माइनस एक्स को सब्ट्रैक्ट करोगे तो जीरो नहीं आएगा। ई की power one upon b tan inverse x upon b minus e की power one upon b tan inverse minus x upon b, जिसमें से माइनस साइन आपका वो कैंसिलेशन नहीं होगा क्योंकि ऊपर एक में प्लस साइन है और एक में माइनस साइन है, तो ये ऑप्शन आपका सही नहीं होगा। ठीक है, तो ए और सी ऑप्शंस बच्चों यहाँ पर आपके सही होंगे। ठीक है, और ये था बच्चों आज का आपका लास्ट क्वेश्चन। तो ये थी आपकी यूनिट नंबर एट, जिसमें आपने देखा कि DEFINITE INTEGRATION से बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। INDEFINITE का तो है ही नहीं शायद पिछले कुछ सालों में, लेकिन इस कभी भी आ सकता है। ठीक है ना, ऐसा मत सोचिए कि आएगा नहीं, कभी भी आ सकता है। ठीक है, चलिए बात करेंगे अगले क्लासेस के अंदर कुछ नई और अपनी GuruNEETi के बारे में। आज का काम यहीं कंप्लीट करते हैं। Okay, thank you very much.